झारखंड में एक बार फिर विचलित करने वाली एक घटना घटी है। देर रात खूंटी पुलिस ने एक इजराइल अंसारी नाम के युवक के घर बारह बजे रात पर गोमांस बेचने का आरोप लगाकर उसे घर घुसती है। उसे घर में घुस कर घर तहस नहस करके वाइफ के साथ दुर्व्यवहार, पत्नी के साथ दुर्व्यवहार, माँ के साथ दुर्व्यवहार, उसकी बच्चियों के साथ दुर्व्यवहार, बाल बच्चों के साथ दुर्व्यवहार करती है, सामान फेंक देती है। उसके पिताजी को बुरी तरह से मारा जाता है और वो मौके पर ही उनकी निधन हो जाती है। तो मैं पूछना चाहता हूँ खूंटी के पुलिस के पदाधिकारियों से, गोमांस का आरोप लगाकर आपने रात में बारह बजे आप क्यों गए? जाना था दिन में चले जाते, बुला लेते, पकड़ लेते उसको, लेकिन रात में जाकर आपने जिस तरह की घटना को अंजाम दिया है वो सब समाज में है। मैं इसकी इजाज़त नहीं देता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ, अल्पसंख्यक होना पाप नहीं है। गरीब जरूर है लेकिन सम्मान के साथ जीता है। लेकिन गोमांस बेचने का आरोप लगाकर उसके परिवार के साथ जिस तरह का बर्बरता सलूक किया है पुलिस ने, मैं इसकी निंदा करता हूं। और मैं झारखंड के मुख्यमंत्री जी आदरणीय हेमंत जी से मैं मांग करता हूं कि इस मामले को संज्ञान में लीजिए और ऐसे पुलिसकर्मी और ऐसे पदाधिकारियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई के तहत इन्हें नौकरी से बर्खास्त कीजिए। अल्पसंख्यक होना गुनाह नहीं है। मैं हर मामले में देखता हूं कि अल्पसंख्यक को टारगेट कर रही है पुलिस। क्यों? क्या दुश्मनी है अल्पसंख्यक से आपको? अल्पसंख्यक होना पाप है क्या? इसलिए मैं फिर से मैं सरकार से मांग करता हूं कि सरकार इस मामले को संज्ञान में ले और उस परिवार को इंसाफ दिलाने का काम करे। मैं भी उस परिवार से मिलने जाऊंगा और निश्चित तौर पर अब हमें लगता है कि नहीं, अब पुलिस के खिलाफ आंदोलन करने की आवश्यकता।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।